ओम शांति। आज 20 जुलाई 2022। आज की साकार मुरली से हमें गुण सीखने मिलता है धीरज का, अर्थात पेशेंस का। जीवन में हर एक के उतार और चढ़ाव आते हैं। कभी नफ़ा होता है, कभी नुकसान होता है, कभी हम आगे बढ़ रहे हैं, कभी थोड़ा सा रुकावट भी आती है, कभी जीतते हैं, कभी हार भी होती है। तो जीत में हमें खुशी होती है, सुख होता है, लेकिन उसमें भी अपनी बैलेंस अवस्था रखना। अगर हार जाते हैं तो मायूसी आती है, उदासी, निराशा आती है। तो जीत हो या हार, कोई भी अवस्था में हमें अपने मन की स्थिति को प्रभावित नहीं होने देना है, अर्थात बैलेंस स्टेज रखनी है, क्योंकि समय कभी भी एक सा नहीं रहता है, समय बदलता है। अगर कोई अच्छी घड़ी आई है वो भी सदा नहीं रहने वाली है, और कोई विपरीत परिस्थिति आई है वो भी सदा नहीं रहने वाली है। परिवर्तन संसार का नियम है, होता आया और होता रहेगा। एक बार एक राजा, जिसका राज्य बहुत ही सुंदर था और अपने राज्य को वो बहुत अच्छी तरह कुशलता से संभालता था, और छोटा राज्य था, राजा भी खुश खुश थी और प्रजा भी खुश थी। एक दिन किसी और राज्य ने उन पर हमला कर दिया। जब हमला कर दिया, वो बड़ा सैन्य था, इस राजा को वहाँ से भागना पड़ा और किसी जंगल के अंदर वो भाग करके चला गया। वहाँ पर अब उसके पास कुछ भी नहीं था, न राज्य था, न महल था, न उसकी सेना थी, और जो दूसरे राज्य के राजा थे, सैनिक थे, वो भी उसके पीछे पड़े थे उसे ख़त्म करने के लिए। उस समय पर कुछ समय पहले एक महात्मा ने उसे अंगूठी दी थी, जिस समय महात्मा ने कहा था कि बहुत ऐसी डिफ़िकल्ट सिचुएशन आए जब तुम्हारे पास कोई भी रास्ता ना हो, बहुत सारी समस्या हो, कोई समाधान ना मिल रहा हो, तब इस अंगूठी को खोलकर इसके अंदर एक मंत्र है, वो पढ़ लेना, तो तुम्हारी सारी समस्याएं समाधान तुम्हें प्राप्त होगा। उस दिन उसने देखा जब उसके पास कोई भी समाधान नहीं है, उसे वो अंगूठी याद आई, उसने खोला, उसमें से एक मंत्र लिया। वो मंत्र था, ये समय भी बीत जाएगा।
धीरज धरो। तो धीरता को अपनाई, उसने भी ऐसे ही किया। वहां पर रहते हुए जंगल में जो लोग थे उनके साथ अपना फिर सैन्य बनाया, फिर अपना राज्य प्राप्त किया। ऐसे ही अपने साथ धैर्यवत होकर के, शांत चित्त होकर सही निर्णय लेने हैं, अपनी शक्तियों को बढ़ाना है और विजयी बनना है। तो धैर्यता से काम ले आज सारा दिन में और अपनी शक्ति को बढ़ाए। यही शुभकामना। ओम शांति।